Welcome to my channel. तो आज की कैंडल वैक्स reading का टॉपिक है their true deep feelings towards you. तो किस तरीके की feelings वो रखते हैं, क्या आपसे कहना चाहते हैं, किस तरीके के उनके थॉट्स हैं, सब कुछ जो है हो जाने दो। आप दोनों फ्रेंड्स हैं अभी इस समय प्रेजेंट सिचुएशन पे, कुछ म्यूचुअल फ्रेंड्स भी आपके हो सकते हैं। आप लोग एक जगह ही पढ़ते हो या काम करते हो, जैसी भी सिचुएशन हो आपसे। चार पाँच लोगों का ग्रुप है जिसमें आप लोग हो। आप दोनों की बहुत ज़्यादा बनती है, लाइक अट्रैक्ट्स लाइक वाली सिचुएशन है। और ये आपसे फ्लर्ट भी करना चाहते हैं। हो सकता है इन्होंने कभी कोई आपको रोज़ दिया हो या लोटस दिया हो जो आपने अभी तक संभाल कर रखा है। आप दोनों के इंटेंस जो है वो एनर्जीज हैं, डीपर feelings हैं। आप लोग अपनी बातचीत जो है वो किसी से शेयर नहीं करते हो, लेकिन आपके दोस्तों को पता है कि आप लोग ऑलरेडी एक रिलेशनशिप में हो, चाहे वर्किंग प्लेस भी हो सकता है। आप दोनों की बॉन्डिंग बहुत अच्छी है। ये जो है आपके लिए डीपली फील करते हैं। आपको जो है वो फ्लावर्स देना या चॉकलेट्स देना या जो भी वो दे सकें या जो आपको पसंद हो, जो आपकी प्रेफरेंसेस हो, वो जो है आपको देते हैं। ये हो सकता है अगर ये बॉय हैं तो इनको वीडियो गेम्स पसंद हो या आपको भी पसंद हो सकती हैं, तो इस तरीके की चीज़ें हैं। आप लोग एक दूसरे के साथ वीडियो गेम खेलते हो या घर भी जाते हो, घर में भी आना जाना है। यहाँ पे पैशन बहुत ज़्यादा है आप दोनों के बीच में, इस तरीके की सिचुएशन है। पेरेंट्स जो है वो आप लोगों से थोड़ा सोचते भी हैं कि ये लोग इतने क्लोज क्यों हैं, ये जिस तरीके से वैक्स गिर रही है ना, आप दोनों के बीच में बहुत ज़्यादा पैशन है, तो पेरेंट्स थोड़ा सा चिंता करते हैं कि आप लोग ऐसे हो, लेकिन उन्होंने कन्विंस कर रखा है आप लोगों को कि आप कोई भी ऐसा कदम नहीं उठाएंगे जिससे आप लोगों के बीच में कुछ गलती हो। थॉट्स ये हैं कि आप लोग जो हैं अपने एक दूसरे को हस्बैंड या वाइफ की तरीके से देखते हैं। आप लोगों की डीपर थॉट्स हैं, पैशनेट थॉट्स भी हैं जो हम एटीन प्लस की रीडिंग्स में आप देख सकते हैं। लेकिन ये जो पर्सन है, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, वो आपको डीपली पॉजेसिव हैं एक तरीके से कि आपको जो है वो वाइट शर्ट नहीं पहननी है या इस तरीके की चीज़ है कि आप जो है वो ट्रांसपेरेंट चीज़ नहीं पहनोगे या इस तरीके, ऐसा नहीं है कि रोक टोक है, इसको ये मत लेना, लेकिन ये प्रोटेक्टिव बहुत ज़्यादा है आपके लिए, पॉजेसिव बहुत ज़्यादा, उन्हें नहीं अच्छा लगता है, खासकर अगर ये मेल है कि आप जो है किसी कोई और जो है वो आपको इस तरीके से देखे या छुए या सोचे भी, तो बहुत ज़्यादा प्रोटेक्शन वाली एनर्जी, जैसे मैंने कहा हस्बैंड एंड वाइफ की तरीके से वो आपको देखते हैं।
ज़्यादातर लोगों के लिए ये आप लोगों का रिलेशनशिप चल रहा है या फ्रेंडशिप तो है ही, ठीक है? तो ऐसी सिचुएशन है और आप समझते हो कि वो आपकी केयर करते हैं, तो आप लोगों का एक अटैचमेंट है, इमोशनल यहाँ पे अटैचमेंट है। आप उनसे झूठ नहीं बोलते हो, वो आपसे झूठ नहीं बोलते हैं, कोई भी चीज़ छुपाते नहीं हो आप एक दूसरे से, जो कि अच्छी बात है। यहाँ पे जैसे मैंने कहा पेरेंट्स इन्वॉल्व हैं, पेरेंट्स को पता है आप दोनों के बारे में। लेकिन आपने जो है अभी तक इस तरीके का सिचुएशन या कह सकते हैं रिलेशनशिप को आगे बढ़ाने का नहीं सोचा कि शादी करनी है या ऐसा कुछ, क्योंकि आप अपने career पे ध्यान दे रहे हो और ये पर्सन भी जो है वो career पे ध्यान दे रहे हैं और आप एक दूसरे की जो है वो इज्जत करते हैं इस तरीके से। ये जिस तरीके की जो फ्लेम आ रही है ना, वो चीज़ जो है वो बहुत ज़्यादा पैशन को दिखाती है। आपके मन में उनके लिए नॉटी थॉट्स हैं, उनके मन में आपके लिए नॉटी थॉट्स हैं। लेकिन जैसे मैंने कहा एक हस्बैंड एंड वाइफ की तरीके से, तो अभी तक आपने अपनी बाउंड्रीज को क्रॉस नहीं किया है, जो कि अच्छी बात है और करना भी नहीं चाहिए, क्योंकि आप लोग समझदार हो और एक दूसरे का साथ जो है वो निभा रहे हो। हो सकता है आप गाड़ी में जाते हो या एक दूसरे से बातचीत करते हो, तो गाड़ी में जो है बैठ के आप लोग काफ़ी लंबी समय जो है वो बातचीत करते होगे और एक दूसरे को चिढ़ाते भी हो, टीजिंग एनर्जी भी यहाँ पर आ रही है। लेकिन आप दोनों ही खुश होते हो क्योंकि एक दूसरे का एक सपोर्ट पिलर की तरीके से एक दूसरे को देखते हो। यहाँ पे थॉट्स ये हैं कि वो जो है आपको डीपली kiss करना चाहते हैं, लेकिन बहुत लंबे समय से जो है वो आपको kiss नहीं करते हैं। इसलिए नहीं करते हैं क्योंकि आपको पसंद नहीं है कि बहुत ज़्यादा जो है वो टची फीलिंग हो जाए या चीज़ी एनर्जी हो जाए। तो आप फ्रेंडशिप के तरीके से ही देखते हो, एक बेस्ट फ्रेंड के तरीके से देखते हो, जिसका वो सम्मान भी करते हैं, लेकिन कभी-कभी जो है वो ऐसे आपको हिंट्स दे देते होंगे कि आप जो है बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहे हो या बहुत ज़्यादा जो है वो उनके मन में आ रहा है कि किसिंग एनर्जी है, तो आप कहोगे कि कोई बात नहीं, मोबाइल पे किसिंग वाली एनर्जी भेज दो, अभी सामने से करने की ज़रूरत <laughs> नहीं है। तो इस तरीके की एनर्जी है जिसको वो समझते भी हैं कि आप ऐसा क्यों करते हो, क्योंकि आप भी अपने इमोशंस को और अपने पैशन को जो है वो उनके सामने गलत समय पे इग्नाइट नहीं करना चाहते हो, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। आप लोगों की बहुत समझदार वाली सिचुएशन मुझे यहाँ पे लग रही है। ज़्यादातर लोग समझदार नहीं होते हैं, इसीलिए आजकल प्रॉब्लम्स ज़्यादा हो रही हैं, लेकिन आप लोगों में कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये जो है आपको माथे पे kiss ज़रूर करते होंगे और कभी ना कभी जो है आपके बालों को जो है इन्हों आपके बालों को जो है कुछ ना कुछ इन्होंने हेयर क्लिप या कोई ऐसी चीज़ हेयर बैंड ला के दिया होगा जो आपका लिए स्पेसिफिक होगा, एक गिफ्ट की तरीके से होगा और वो जो है स्पेसिफिक है, तो उन्होंने अपने आप से जो है वो चीज़ गिफ्ट आपको दिया होगा और आपके लिए बहुत ज़्यादा स्पेशल है, या आपने उन्हें कोई ऐसा गिफ्ट दिया हो जो उनके लिए बहुत ज़्यादा स्पेशल है, तो वो हमेशा जो है वो अपने पास रखते हैं। इस तरीके की सिचुएशन है यहाँ पर।
बहुत डीपर feelings आ रही हैं। यहाँ पे बहुत सीरियसली ये जो है आपके लिए रिलेशनशिप में आना चाहते हैं या सोचते हैं और ये तय कर चुके हैं, जैसे मैंने कहा भी कि फैमिली और फ्रेंड्स को पता है तो वो जो है तय कर चुके हैं कि आपसे ही जो है वो शादी करेंगे। लेकिन अभी जो है जैसे मैंने पहले भी कहा कि अपने ऊपर फोकस कर रहे हैं, अपने career पे फोकस कर रहे हैं और आपके साथ जो है इसी तरीके का बर्थडे मनाना, न्यू ईयर बनाना, पार्टी मनाना, जो भी आप कर, लोग कर सकते हो, जो भी आपके इकोनॉमिकल बैकग्राउंड है उसके साथ जो है वो कोप अप करते हैं। तो कोई ताना नहीं मार रहे हैं या कोई प्रॉब्लम या टॉक्सिक एनर्जी नहीं है यहाँ पर। आपके फ्रेंड सर्कल में भी जो चार या पाँच लोग हैं वो अच्छे लोग हैं, ये नहीं कि आजकल के टाइम पास वाले लोग हैं, ऐसा नहीं है कि वो आपकी ज़िंदगी में जो है कुछ खलल करना चाहते हैं या प्रॉब्लम क्रिएट करना चाहते हैं, ऐसा नहीं है। और ये जो पैशन है आप लोगों के बीच में वो बहुत लंबे समय से आ रहा है। ऐसा नहीं है पैशन है कि अपने जो है होशो आवाज़ खो दी या समाज की जो बाउंड्रीज बनी होती हैं उसको खो दिया, ऐसा नहीं हो रहा है, क्योंकि आप दोनों ही मैच्योर हो। जैसे मैंने पहले भी कहा कि वो जो है आपको जब भी kiss करने को कहते होंगे या इस तरीके की चीज़ होते होंगे तो आप कहते होंगे कि मोबाइल पे कर दो, कोई बात नहीं, मोबाइल पे कर दो। तो आप इतने ज़्यादा समझदार हो और वो भी बहुत अच्छे से तरीके से समझते हैं कि आप क्यों नहीं आने देना चाहते हो, तो ऐसी एनर्जी है। चलिए देखते हैं, कुछ कार्ड्स देख लेते हैं उनकी तरफ से। पहला कार्ड ही लवर्स आया है, यहाँ पे डीपर feelings है इनके मन में। नेक्स्ट आ रहा है two of cups, loving situation <laughs> बहुत ज़्यादा है, प्यार करते हैं, सच में प्यार करते हैं। नेक्स्ट आ रहा है डेविल, थोड़ी सी जैसे मैंने कहा पैशन बहुत ज़्यादा है, लेकिन आप लोग जो है इस चीज़ में समझदारी बरत रहे हो, जो कि अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। और नेक्स्ट आ रहा है व्हील ऑफ फॉर्चून, आप अपनी लाइफ को क्रिएट कर रहे हो, अपनी ज़िंदगी को जो है वो अच्छी दिशा में लेके जा रहे हो। नेक्स्ट आ रहा है फोर ऑफ कप्स, अभी मैं इसको क्लैरिफाई करती हूँ। नेक्स्ट आ रहा है ace of pentacles, okay, six of wands, और नेक्स्ट आ रहा है फाइव ऑफ पेंटिकल्स, इसको भी क्लैरिफाई करती हूँ। ओके ठीक है, बहुत अच्छी सिचुएशन है आपकी, आप दोनों ही बहुत ज़्यादा समझदार हो। जजमेंट का कार्ड आया है यहाँ पर, जो है आपने बाउंड्रीज बना रखी है, जो मैंने पहले भी कहा कि समाज में जो बाउंड्रीज आजकल ज़्यादातर लोग जो हैं, जो इतने क्राइम केसेस और वो सब चीज़ें हो रही हैं, वो इसी वजह से हो रही है कि वो अपनी बाउंड्रीज नहीं रख पा रहे हैं। वो जो है पहले ही इंटीमेसी में आ रहे हैं, रिलेशनशिप में इंटीमेसी आ जा रही है और marriage नहीं हो पा रही है। तो आप दोनों इस चीज़ का ध्यान रख रहे हो, जो कि बहुत अच्छी बात है। और नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे जो है आप लोग एक दूसरे से दूरी इसीलिए बनाते हो क्योंकि आपको अपने फोकस करना है गोल्स पर। ऐसी चीज़ नहीं है, दोनों ही अपने फोकस कर रहे हैं गोल्स पर। उस उस चीज़ को जैसे मैंने एग्जाम्पल दिया था कि किस जो है वो जब कहते हैं या करते हैं मोबाइल पे कर दो, वो वाली एनर्जी है। तो जो छूना है या टचिंग करना या टचिंग फीलिंग जो होती है, चीज़ी एनर्जी होती है, जो अपने हार्मोन्स को आप कंट्रोल में कर रहे हो, अपने इमोशंस को कंट्रोल में कर रहे हो, जो कि बहुत अच्छी बात है। जजमेंट का कार्ड आया है यहाँ पे, जजमेंट जो है वो रियलाइजेशन है कि क्या चीज़ सही है, क्या चीज़ सही नहीं है। आपने अपने रूल्स बनाए हैं जो कि बहुत अच्छी तरीके से आप फॉलो कर रहे हो और ये बहुत अच्छी reading मुझे लगी है। और नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे किंग ऑफ वॉन्ड्स है, घर बनाने की सोच रहे हो, ऐसा नहीं है कि फैमिली नहीं बनानी है, फैमिली बन रही है, सब कुछ यहाँ पे हो रहा है और डिसेंट अमाउंट से हो रहा है, सही समय पर हो रहा है, सही टाइमिंग के साथ हो रहा है। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे लव कार्ड्स देख लेते हैं कि किस तरीके की एनर्जी है यहाँ पर। ये आ रहा है एक तो, और नेक्स्ट है यहाँ पर ये है। तो यहाँ पे आप लोग सोलफुली जो है एक दूसरे को प्यार करते हो। यहाँ पे जो आजकल की डेफिनेशन है उस डेफिनेशन पे आप नहीं चल रहे हो, जो कि बहुत अच्छी बात है। चलिए देखते हैं लव कार्ड्स क्या कह रहे हैं। Imagine all unwanted thoughts dissolving into light, creating room for new opportunities, possibilities of your life. तो लाइफ की जो न्यू अपॉर्चुनिटीज़ है, पॉसिबिलिटीज़ है, उनको क्रिएट कर रहे हो, क्योंकि आपको पता है सही समय क्या होता है, किस तरीके से आगे बढ़ना चाहिए और क्या आप दोनों के लिए सही है। नेक्स्ट आ रहा है wait, don't rush into it, allow nature to take its course. तो आप दोनों ही जो है वो पेशेंस रख रहे हो और इस चीज़ को एंजॉय करना चाहते हो। तो चलिए देखते हैं इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ चार्म्स। यहाँ पे स्टीम इंजन है, पेशेंस है, सालों से वेट कर रहे हो, एक दूसरे को बहुत ज़्यादा लव करते हो, इसी तरीके की एनर्जी यहाँ पर आ रही है। और नेक्स्ट आ रहा है ड्रैगन फ्लाई है, यहाँ पर जो है चेंजेस लेकर आ रहे हो, लेकिन अच्छे चेंजेस लेकर आ रहे हो। चलिए देखते हैं उनकी तरफ से कुछ लव सॉन्ग आपके लिए। तो पहला आ रहा है दिल क्यों ये मेरा शोर करे, काइट्स मूवी का है। नेक्स्ट आ रहा है सोच लिया, राधे श्याम। नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए सोच ना सके, एयर लिफ्ट का है। तो इसी तरीके का गाने हैं या इसी तरीके की feelings है कि मतलब जो आजकल मतलब क्या कहूँ मैं कि फटाफट जो है वो सब कुछ इंस्टेंट चीज़ें नहीं चाहते हो, जो कि अच्छी है। फैमिली लाइफ बनाने के लिए इंस्टेंट चीज़ों की ज़रूरत नहीं होती। और नेक्स्ट आ रहा है रांझना तुम तक, तो वो उस तरीके के गाना या उस तरीके के एक आ, कह सकते हैं थोड़ा सा पागलपन कह सकते हैं, बट वो चीज़ जो है वो आप दोनों को एक अच्छी तरीके से एक अच्छे पाथ पर लेकर जा रही है। तो ये थी आपकी reading, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.